अब जो है आगे हमको प्लांट कहाँ पर लगाएँ, इसके लिए हम लोगों को देखना है कि पहला प्लांट जो है <clears throat> हम लोग बंड से पाँच मीटर की दूरी पर लगाते हैं, जो ये पॉइंट है, और उसके बाद हम लोग इससे 10 मीटर की दूरी पर लेते हैं। जो हमारे यहाँ आम का ट्रेडिशनल वेराइटी है, जिसका कैनोपी बहुत बड़ा होता है, उसको कम से कम हम लोग 10 मीटर की दूरी पर लगाते हैं। और 10 मीटर की दूरी पर कतार से कतार की दूरी और पौधे से पौधे की दूरी, इसके लिए जो हमको रेखांकन करना है वो इस प्रकार है। हम लोग इस प्रकार से खूंटी लगाते हैं 10 मीटर पर। जो पहला बेस लाइन जो है उस पर ये 10 मीटर पर खूंटी लगा हुआ है, फिर यहाँ से 10 मीटर पर दूसरी खूंटी लगी हुई है, और यही जगह है, यही पॉइंट है जहाँ पर हमको पौधा रोपण करना है। तो ये पहला बेस लाइन पर हम 10-10 मीटर पर खूंटी लगा दिए। अब हम लोग दूसरी लाइन को इसी तरह से रेखांकन करके 10-10 मीटर पर हम लोग खूंटी लगाएँगे, जो कि पौधा लगाने का जगह होगा। अब हम इस प्रकार देखते हैं कि ये इस साइड में भी हमारा पाँच मीटर खाली है जगह, इधर भी हमारा दस मीटर का जगह है, जो कि पाँच मीटर का कैनोपी उस प्लांट के लिए आएगा और पाँच मीटर ये इधर का कैनोपी जगह लेगा। फिर इसी प्रकार ये इधर इस लाइन में हमारा दस मीटर पर प्लांट रहेगा, तो ये कैनोपी इसका पाँच मीटर तक जा सकता है, उधर का भी पाँच। इस तरह से हम देखते हैं कि रेखांकन करके <clears throat> हम लोग एक पौधे को एक ऐसा स्पेस देते हैं जिसमें ना तो धूप का प्रॉब्लम हो, ना नीचे जड़ में न्यूट्रिशन का प्रॉब्लम हो, एक बैलेंस रूप में ऊपर से धूप भी लगे और नीचे से न्यूट्रिशन भी ले और सिंचाई में भी हमको दिक्कत ना हो। तो इस प्रकार जो है हम लोग <clears throat> अपना रेखांकन करके बगीचा का लेआउट करते हैं।
इस विधि की खासियत ये है कि आप बाग की शुरुआती अवस्था में दूसरी फ़सलें भी ले सकते हैं। आपको बता दें कि वर्गाकार विधि से रेखांकित करने पर बाग की जुताई व बुआई दोनों ओर से की जा सकती है।